हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका apna food taste में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सूजी का हलवा की रेसिपी, जो कि बनाएंगे हम एकदम परफेक्ट और दानेदार सूजी का हलवा, जो कि बनेगा एकदम खिला खिला। नवरात्र शुरू हो चुके हैं तो सूजी का हलवा बनाना तो बनता ही है, जो कि हम अष्टमी और नवमी के भोग के लिए बनाते ही बनाते हैं, जिसमें कन्या माता खुश तो माता रानी तो ऑलरेडी ही खुश हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो सूजी का हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कटोरी सूजी और एक कटोरी ली है घी, जो कि अभी जम रखा है। एक कटोरी यहाँ पे खाली है क्योंकि यहाँ पे जो है इसी के मेज़रमेंट से जो है सभी मेज़र करेंगे। तो इसी कटोरी के बराबर मैं एक कटोरी चीनी का इस्तेमाल करूँगी। जो भी आपके पास घर पे बर्तन हो आप उसी से मेज़र कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है एक बर्तन ले लिया है। तो पहले यहाँ पे ना पानी गर्म करेंगे हलवा बनाने के लिए। तो मैंने जो कटोरी ली थी ना सूजी के लिए, तो उतना ही जो है यहाँ पे तीन गुना जो है पानी का इस्तेमाल करना है। जितना आप सूजी इस्तेमाल करते हैं उसका तीन गुना पानी इस्तेमाल करना है। हलवा दिखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगे तो इसके लिए मैं यहाँ पे एक चुटकी हल्दी पाउडर का इस्तेमाल करूँगी। ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आपके पास केसर के धागे हैं तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ना गैस पे रख देंगे कढ़ाई। तो कढ़ाई हमेशा हलवा बनाने के लिए भारी कढ़ाई का इस्तेमाल ही करें। तो मैं तो ज़्यादातर इसी कढ़ाई में खाना बनाती हूँ, तो मेरे पास तो यही कढ़ाई है। लेकिन हलवा जब भी बनाएं तो भारी वाली कढ़ाई का ही इस्तेमाल करें, इसमें हलवा जल्दी जलता नहीं है। तो अब घी ले लेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे। तो सारा घी नहीं डालना है, चार चम्मच बचा के रख देंगे। तो इसका इस्तेमाल जो है हम बाद में करेंगे। और घी को जो है मीडियम फ्लेम पे कढ़ाई में गर्म होने देंगे। और दूसरी तरफ मैंने ना यहाँ पे पानी गर्म करने के लिए रखा हुआ है गैस पे। हलवा में हमेशा गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें, इससे जो हलवा है ना एकदम खिला खिला बनता है। इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। तो यहाँ पे जो है घी गर्म हो चुका है और मैंने यहाँ पे ना कुछ dry fruits लिए हैं, बादाम, काजू और किशमिश। ये ऑप्शनल है, बिना ड्राई फ्रूट के भी जो हलवा है बहुत अच्छा बनता है। तो गर्म घी में जो है ना इन्हें एक मिनट के लिए जो है पका लेंगे। इससे जो है ना भुना हुआ जो टेस्ट है ना ड्राई फ्रूट का हलवा में बहुत अच्छा आता है। तो ज़्यादा नहीं ओवर कुक करना है, बस एक मिनट के लिए पकाना है और उसके बाद जो है इन्हें निकाल लेंगे। ड्राई फ्रूट को घी में भुनना ऑप्शनल है पूरी तरीके से। आप चाहे तो हलवा बनाते टाइम भी जो है ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो है सभी dry fruits को मैंने जो है प्लेट में निकाल लिया है। तो अब जो है घी में हम डालेंगे सूजी।
और अब जो है ना गैस का जो फ्लेम है एकदम धीमी आंच पे रखना है। तो जब भी हलवा बनाएं तो एकदम धीमी आंच पे ही जो है हलवा को पकाएं। तो अब जो है करछी से इसे भून लेंगे, जब तक कि ना इसमें एकदम गोल्डन कलर ना आ जाए ना तब तक हमें हलवा को भूनना है। अभी ऐसे बहुत सारे टिप्स हैं जो हलवा बनाने के लिए एकदम परफेक्ट बैठता है, तो इसके लिए वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो के एंड तक बने रहें। जब हलवा को भूनते हुए चार से पाँच मिनट हो जाएंगे तो इसमें जो है हल्का सा जो है लाइट गोल्डन कलर चढ़ जाएगा। हलवे का और भी ज़्यादा टेक्सचर अच्छा लगे तो अब यहाँ पे मैं लूँगी एक बड़ा चम्मच बेसन। बेसन से जो हलवा का टेक्सचर है ना बहुत अच्छा आता है, तो आप जो है ना इसका इस्तेमाल ज़रूर करें, सिर्फ एक चम्मच, क्योंकि हमें यहाँ पे besan ka halwa नहीं बनाना है, हलवा हमें यहाँ पे सिर्फ सूजी का ही बनाना है, तो इसलिए सिर्फ एक चम्मच बेसन का ही इस्तेमाल करें। और इसे ना सूजी के साथ अच्छे से भून लेंगे। जैसे जैसे हम सूजी को भूनते जाएंगे ना तो इसका जो कलर है एकदम चेंज हो जाएगा। तो जब इस तरीके का कलर आने लगे ना सूजी में, ये देखिए इस तरीके का आप देख सकते हैं जो है एकदम लाइट गोल्डन हो चुका है। तो अब ना यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी चीनी, उसी सेम कटोरी से चीनी डालेंगे। और साथ में यहाँ पे जो ड्राई फ्रूट हमने भून के रखे हुए थे ना, तो मैंने उनके ना दो हिस्से में कट कर लिया है, तो उसे भी जो है चीनी के साथ डाल देंगे और इसे जो है सूजी के साथ अच्छे से पका लेंगे। सूजी को यहाँ पे ना तब तक भूनना है जब तक कि जो चीनी है ना वो अच्छे से इसमें घुल ना जाए, तब तक हमें यहाँ पे जो है सूजी को भूनना है। सूजी को जितना अच्छे तरीके से भूनेंगे उतना ही जो है यहाँ पे हलवा हमारा बहुत अच्छा बनेगा। अगर सूजी अच्छे से नहीं भुनी रहेगी तो इसका जो स्वाद है वो अच्छा भी नहीं आएगा, चाहे आप इसमें कितना भी घी डाल लें या ड्राई फ्रूट डाल लें तो उसमें टेस्ट नहीं आएगा। तो इसलिए जो है सूजी को अच्छे से भूनें। तो यहाँ पे ना जो चीनी है वो सूजी के साथ अच्छे से मिक्स हो चुकी है और जो घी है वो भी काफ़ी रिलीज़ हो चुका है। तो जब इस तरीके का हो जाए तो समझे सूजी हमारी पक चुकी है। तो अब इसमें डालेंगे हम गर्म पानी जो हमने गर्म करने के लिए रखा हुआ था। तो इसके लिए जो है थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और उसके बाद जो है सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक साथ पानी ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, उसके बाद ही जो है सूजी को मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे जो है दो बार मैं पानी डाल चुकी हूँ और फिर से जो है इसमें पानी डालेंगे। अगर एक साथ गर्म पानी डाला ना तो जो सूजी के जो छींटे हैं ना आपके मुंह पे पड़ेंगे, तो इसलिए ना इसको आराम से डालें, क्योंकि सूजी भी गर्म है पानी भी गर्म है, तो इसके जो छींटे हैं वो बहुत पड़ते हैं। तो इसलिए जो है थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें ताकि छींटों से बच सके। तो बस इसे एक बार करछी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक कि ये हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए। तो यहाँ पे भी जो है गैस का फ्लेम एकदम लो पे होना चाहिए। जब इस तरीके का गाढ़ा होने लगे ना हलवा, आप देख सकते हैं इस तरीके का, तो बस अब जो है इसे एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे और फिर ना इसे दो से तीन मिनट के लिए जो है ढक के पका लेंगे।
इससे जो हलवा है एकदम अच्छे से पकेगा, उससे ज़्यादा नहीं क्योंकि हलवा ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पक चुका है। तो बस जब दो से तीन मिनट हो जाए तो उसके बाद ना ढक्कन हटाएँगे। ये हलवा थोड़ा ढक्कन पे चिपक गया तो इसको निकाल लेती हूँ। तो यहाँ पे देखिए जो घी है ना वो सूजी के ऊपर यानी कि तैर रहा है हलवा पे। तो बस अब एक बार से अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हलवा देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना, एकदम अलग-अलग दानेदार है, देखते ही किसी का भी मन ललचा जाएगा खाने के लिए। तो बस अब जो हमने घी बचा के रखा हुआ था ना, तो अब यहाँ पे डालेंगे हम। तो इससे जो है ना हलवा और भी ज़्यादा खिल के आएगा। तो घी डालने के बाद जो है इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस यहाँ पे जो है हमारा हलवा बनके ना तैयार है। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से हलवा बनाएंगे ना, कभी भी आपका हलवा ख़राब नहीं होगा और एकदम खिला खिला और दानेदार बनेगा। खाने वाला भी तारीफ़ किए बिना रह नहीं पाएगा। तो जब भी आपका मीठा खाने का मन करे तो फटाफट इस तरीके से सूजी का हलवा बना के तैयार कर लो। तो बस अब यहाँ पे जो है कर दूंगी मैं गैस का फ्लेम बंद और इसे करेंगे हम गर्मा गर्म सर्व। तो फ्रेंड्स आप कब इस रेसिपी को घर पे ट्राई कर रहे हैं और जब भी ट्राई करें तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। और हाँ, रेसिपी पसंद आए तो एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और खाने से पहले एक चम्मच घी ज़रूर डालिएगा हलवा में, इससे और भी ज़्यादा टेस्ट आ जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं तो चली इसे खाने के लिए। तब तक के लिए friends bye bye, take care. फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।